Hi guys, so आज सुबह से मेरी दीदी के पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द है। अभी बज रहे हैं दोपहर के एक और अभी भी घर पे है क्योंकि अभी हॉस्पिटल जाने का कोई फ़ायदा तो है नहीं, वहाँ पर जाकर वेट ही करना पड़ेगा। हॉस्पिटल हमारे घर से दस मिनट दूर है, तो इसलिए घर पे है। अभी लंच कर रही है वो। आज पहली बार वो ऐसे चेयर टेबल में बैठकर खाना खा रही है, वरना वो तो ज़मीन पे ही बैठती है हमेशा। लेकिन आज इतना ज़्यादा पेन है और पे और बेबी ना नीचे की तरफ आ गया है, तो पेट में प्रेशर भी आ रहा है। So how are you feeling now?
আরে বড়িটা আমি ভেবেছিলাম ওকে খাওয়াবো।
Yo yo three forty हो रहा है और अभी मैं एम्बुलेंस को कॉल करने जा रही हूँ क्योंकि अभी उसका बहुत ही ज़्यादा पेन भी हो रहा है।
দেখো এইটাই পরে দিচ্ছি কানে।
So let me call the ambulance for the first time.
সেরকম হলে ফেলে দিবা, প্রচুর পুরোনো। আমি রাখলাম। হুম হ্যাঁ, আমি বলছি ওকে স্কুটিটা নিয়ে যেতে, তাহলে কিছু দরকার হলে ফট করে স্কুটি
Hello,
প্রয়োজন আছে?
নিয়ে চলে আসতে পারবে।
হ্যাঁ আমি গোরাবাজার থেকে বলছি, গোরাবাজার টাউন ক্লাব।
বলুন, পেশেন্ট কি আছে ম্যাডাম?
পেশেন্ট হচ্ছে labour pain, মাতৃমাতে যাব।
বাড়ি থেকে হসপিটাল নিয়ে আসবেন তো?
হ্যাঁ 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 লেবার পেনে আছে।
গর্ভবতী মহিলা তো? সঙ্গে সঙ্গে তো কোনো অবস্থা সাহায্য করা হবে? নাম বলুন আপনার।
কি?
আপনার নাম বলুন ম্যাডাম।
আমার নাম শাইনি,
পেশেন্ট আপনি কি এখন?
আমি বোন।
সঙ্গে থাকবেন। পেশেন্টের নাম?
सबसे पहले उन्होंने मेरा लोकेशन डिटेल्स मांगा, उसके बाद उन्होंने पेशेंट के डिटेल्स मांगी, तो मैंने कहा labour pain है उसे, और फिर उन्होंने मेरा नाम पूछा और मेरे से पेशेंट का जो रिलेशन है वो पूछा, और उसके बाद वो उन्होंने कहा कि हाँ मैं कॉल कनेक्ट करता हूँ, आप बस लाइन में रहो।
শাহি।
तो मैं बस वेट करती जा रही थी और बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा था by the way.
গ্রাম না শহর, বহরমপুর।
এই নম্বরে কল করলে পেশেন্টকে পাওয়া যাবে?
হ্যাঁ হ্যাঁ,
সঙ্গে থাকবেন, পেশেন্টকে
মেডিকেল কলেজ।
সঙ্গে থাকবেন, সঙ্গে থাকবেন। গাড়িতে কল করছি, কলটা কাটবেন না, অন্য কলে ব্যস্ত হবেন না, লাইন ধরে রাখবেন,
ঠিক আছে।
কি বললে, এক্ষুনি চলে আসবে?
और भी कई सारे डिटेल्स उन्होंने पूछा, जैसे पेशेंट नेम, एज, हम कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, शहर का नाम क्या है एंड कौन से हॉस्पिटल जाना चाहते हैं। सो ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग एक प्रोसेस था। जो लोग इमरजेंसी में कॉल करते हैं, I don't know कितना ज़्यादा टाइम वेस्ट होता होगा उन सबको ये डिटेल्स देने में। एंड फिर उन्होंने कहा कि आप लाइन में रहो, हम लोग कॉल कनेक्ट कर रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था, I think fifteen to twenty minutes तो मैं लाइन में ही रही थी। उसके बाद उन्होंने हमें कन्फर्म किया कि हम लोग आधा घंटा बाद आपको जा मतलब इन्फॉर्म करेंगे कि कोई एम्बुलेंस है कि नहीं। और सामने दीदी इतना ज़्यादा पेन में तड़प रही थी, तो मुझे ना काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा था, but she is so strong. वो उसी पेन को लेकर वो चाय बनाने चली गई कि कुछ खाकर ही हॉस्पिटल जाएंगे। That was so funny.
Line ধরে রাখবেন।
হ্যাঁ হ্যাঁ।
labour pain আছিস, আমি তোরা একটা করি।
হসপিটালে কি করবি এখন? বাড়িতে করবি, হসপিটালের দিকে
तो मैंने कॉल किया था एम्बुलेंस को थ्री फोर्टी फाइव को, लेकिन उन्होंने कहा था थर्टी मिनट्स के अंदर शायद आएगा कोई एम्बुलेंस, क्योंकि कोई एम्बुलेंस अवेलेबल नहीं है। तो अभी बज रहे हैं साढ़े चार भी बज चुके हैं, तो we are still waiting for the ambulance. तो अगर एम्बुलेंस अभी तक नहीं आया, उन लोगों का कॉल भी नहीं आया, मैंने कॉल किया भी था तो उन लोगों ने कहा कि प्लीज़ वेट, अभी तो कोई एम्बुलेंस अवेलेबल नहीं है ऐसा करके। तो let's see, हम हम लोगों को शायद पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ही जाना पड़ेगा क्योंकि एम्बुलेंस तो आ ही नहीं रहा है।
Finally after forty five minutes call आया एम्बुलेंस की तरफ से कि कोई भी एम्बुलेंस अवेलेबल नहीं है, आप खुद का कुछ भी करके आप हॉस्पिटल चले जाओ, वो लोग कुछ भी हेल्प नहीं कर सकते। So that was really disappointing, क्योंकि हम तो एम्बुलेंस के भरोसे ही थे कि अगर रात दो बजे या तीन बजे labour pain आए तो हम लोग एम्बुलेंस को ही कॉल करेंगे, but that was really disappointing. फिर हमने ये टुक टुक गाड़ी बुक की थी फॉर हंड्रेड रुपीज़, जो घर से हमें हॉस्पिटल लेकर जाएगा। और दीदी पेन में तड़प रही थी, but she is so strong. मैं होती तो कब का रो देती, इतना ज़्यादा पेन हो रहा था उसे। टुक टुक में बैठे ना वो काफ़ी ज़्यादा जर्किंग होता है, और ऊपर से उस दिन दुर्गा पूजा विसर्जन कार्निवल था, तो हर जगह नो एंट्री, इतना ज़्यादा चेकिंग हो रहा था, गाड़ी आगे जाने ही नहीं दे रही। तो हमने जैसे तैसे उन लोगों को बोला कि देखिए अभी पेशेंट है, labour pain में है, ये सब उन, उनको बोलना पड़ा पुलिस को। फिर पुलिस आई, चेक किया, उसके बाद उन्होंने रिलीज़ की। लेकिन इतना ज़्यादा भीड़ था, कार्निवल था, भीड़ में हम लोग जा ही नहीं पा रहे थे। तो घर से जो हॉस्पिटल की दूरी थी वो जनरली दस मिनट की दूरी है, बट उस दिन हमें आधे घंटे से भी ऊपर लग गया हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचते। हॉस्पिटल पहुंचने के बाद पता चला उसका one point five centimetre dilate हुआ है, जो कि चार सेंटीमीटर जब डायलेट होगा तब वो लेबर रूम में लेकर जाएंगे, और जब वो टेन सेंटीमीटर डायलेट होगा तब ही बेबी आएगा। तो अभी भी बहुत ही ज़्यादा टाइम है, twenty four to forty eight hours का टाइम है अभी भी। सो हम लोग घर वापस गए, पापा को सब कुछ बताया डिटेल्स में, और फिर दीदी का एडमिशन हुआ। एडमिशन प्रोसेस में भी काफ़ी वक्त लग गया था, तब तक वो बाहर थी अराउंड टू आवर्स। और जब अंदर गई आफ्टर एडमिशन तो उसको बेड भी नहीं मिला, बैठने की जगह तक नहीं थे, इतने सारे पेशेंट्स थे उधर और सभी labour pain में थे। सो, ये जो फुटेज है ये कॉरिडोर का है, जब दीदी यू एस जी करने गई थी अंदर तो मैं उधर थी और मम्मी को मैंने घर भेजा था you know to freshen up, और खाना भी उनको बनाना था, तो इसलिए।
नर्सिंग होम में नॉर्मल नहीं करते,
अल्ट्रासाउंड कराने के लिए लेके गई, वहां से मैं चल के नहीं आ पा रही हूँ। फिर एक आंटी थी, आंटी मुझे पकड़ पकड़ के लेके, इतना पेन होने लगा है।
तो क्या बोले वो लोग वो लोग क्या बोले
उधर घर वाले अलाउ भी नहीं है। कौन लोग?
अल्ट्रासाउंड वाले?
उसको पता है, हम लोग अंदर अंदर नहीं जाने दे रहे।
वो तो बोले कि सब कुछ नॉर्मली है, फिर इतना क्यों पेन हो रहा है, अभी तो इतना पेन होने वाली बात है नहीं। तो मैंने बोला मुझे बहुत पेन हो रहा है, सहन नहीं हो रहा है।
बस इतना ही बोला, बोला कि सब ठीक ही है।
ये एक्चुअली वेटिंग एरिया है जहाँ पर हम लोग थे, क्योंकि अंदर बिल्कुल बैठने की भी जगह नहीं है। और सबको देखकर ना दीदी और भी ज़्यादा नर्वस हो जा रही थी, क्योंकि सब इतना पेन में थे, किसी का कोई प्रॉब्लम तो किसी का दूसरा प्रॉब्लम। और फिर मम्मी ने डिनर बनाकर भेजा था जीजू के हाथ, तो वही हम लोग बोल रहे हैं कि थोड़ा सा तो खा लो वरना कमज़ोरी हो जाएगी, तो वही वो खा रही थी और जीजू खिला भी रहे थे।
अभी इतना खुला है तो अभी इतना और खुलेगा। वहाँ पे रह के और भी बीमार हो जाए।
हाँ हाँ हाँ, क्योंकि उधर का सिचुएशन देखने लायक नहीं है, मतलब सब ऐसे रेंगते रेंगते, मतलब इतना पेन और
हाँ।
वहाँ पे जो nurse, doctors, specially house staffs थे वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव थे, बट प्रेशर था पेशेंट का, क्योंकि इतने सारे पेशेंट्स थे कि जगह कम पड़ रही थी, उसकी वजह से ही मेन इशू हो रहा था। बाय the way दीदी का जब लास्ट स्टेज हो गया था, मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटेंस पेन हो रहे थे, उस टाइम हम लोग जो डॉक्टर्स रूम है वहाँ पर गए थे एंड एक सीनियर डॉक्टर थी, उन्होंने बहुत हिम्मत दी दीदी को। उन्होंने कहा कि आपका सब कुछ नॉर्मल है, तो थोड़ा सा पेन आपको सहना पड़ेगा, पे नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी आपको, तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। और उन्होंने ही दीदी का पीपी टेस्ट भी किया था। अगर आपको इन सब के बारे में जानना है इन डिटेल्स, दीदी पूरे pregnancy में क्या क्या फॉलो करती थी एंड उनका जो डिलीवरी एक्सपीरियंस था वो कैसा था, तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइए। दीदी खुद आप लोगों के साथ उसका जो एक्सपीरियंस है, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स सब शेयर करेंगी। सो नीचे कमेंट कर कर करना ना भूलिएगा। बाय the way जब उसका पीपी टेस्ट हुआ था उसके बाद ही उस डॉक्टर ने कहा था कि आपको आधे घंटे में मैं लेबर रूम में भेज दूंगी और आपका डिलीवरी जल्दी से हो जाएगा। एंड लेबर रूम में जाके भी वहाँ का जो नर्स था उन लोगों ने कहा था कि सुबह हो जाएगी डिलीवरी होते होते, बट काफ़ी जल्दी डिलीवरी हो गई थी। उसके बाद दीदी का पेन और ज़्यादा बढ़ने लगा, तो मैंने मम्मी को कॉल करके तुरंत बुला लिया था, क्योंकि लेबर रूम में पेशेंट के साथ एक मेंबर का होना ज़रूरी है, तो वो मम्मी ही रहेगी अंदर। पहले हमें लग रहा था कि यहाँ का सिस्टम बिल्कुल अच्छा नहीं है, लेकिन बाद में पता चला कि यहाँ का सिस्टम काफ़ी अच्छा है एंड उन लोगों ने स्पेशली टेक केयर किया था, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स भी थे उधर और मेरी जान पहचान की एक नर्स भी थी जो मेरे पापा की स्टूडेंट थी, तो काफ़ी हेल्प हुई हम लोगों की। So a big shout out to my friends and to the nurse aunty. और जितना हो सके मैंने शूट किया बिट्स एंड पीसेस, क्योंकि मुझे दिखाना था आप सबको एक लड़की labour pain में कितना पेन वो बर्दाश्त करती है।
জানিস আমরা দেখি একটা মেয়ের সিজার হবে, ওর মা হাসছে, মেয়েটা কাঁদছে।
হ্যাঁ, ওটা বলছিল যে ডাক্তারে বলেছে তুমি কাঁদলে তোমার সিজার করবো না। পারবি পারবি, জাস্ট আর একটুকু, আর একটুকু, জাস্ট আর একটুকু, আর একটুকু।
उसके बाद सिचुएशन इतनी ज़्यादा बिगड़ गई कि मैं वो कैप्चर बिल्कुल भी नहीं कर पाई। और ये फुटेज है रात के बारह बजे जब हम लोग वेट कर रहे थे और इस टाइम जीजू घर गए थे क्योंकि बैठने की तो है नहीं कोई जगह, तो इसीलिए जीजू को मैंने कहा कि मैं तो इधर हूँ और मेल्स अंदर अलाउड नहीं है तो आप घर चले जाओ। वेट करते करते रात के डेढ़ बज चुके थे और उसके बाद मैंने देखा मम्मी बिल्डिंग से बाहर आ रही है and she was very happy. तो मैं तुरंत भागते हुए मम्मी के पास गई एंड हमें पता चला कि बेबी बॉय हुआ है, बिल्कुल हेल्दी है और काफ़ी खुश थे हम सब। और मम्मी ना उस टाइम बेबी के लिए पेपर्स बना रही थी, तो मैं अंदर गई लेबर रूम में। ये लेबर रूम का ही फुटेज है, मुझे बस आप लोगों को यही दिखाना था कि वहाँ का सिस्टम काफ़ी अच्छा है। To be very honest, camera मैंने ऊपर की तरफ कर दिया था because of privacy reasons obviously. And वो जो रात थी हम सब के लिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत एक मैजिकल एक नाइट थी, क्योंकि मेरे लाइफ का वो बेस्ट नाइट था। मैं तो बिल्कुल भी नहीं सोई थी। घर वापस गई, मैंने खाना लिया और फिर मैं वापस आ गई हॉस्पिटल दीदी को खाना देने। और जब मैंने बेबी को फर्स्ट टाइम देखा तब वो फीड कर रहा था एंड जब मैंने उसे फर्स्ट टाइम गोदी में लिया मुझे एक अलग ही लेवल की खुशी महसूस हुई। एंड उस वक्त दो बज रहे थे, जो कि उसके बर्थडे का, मतलब वो एक बजे पैदा हुआ था और उस वक्त दो बज रहे थे, तो मैंने उसे हैप्पी वन आवर बर्थडे भी विश किया था। हॉस्पिटल से रिलीज़ होने के बाद हमें पता चला कि उसको जॉन्डिस है एंड उसका जॉन्डिस लेवल काफ़ी हाई था, तो उसे फिर से हमें एस एन सी यू में एडमिट करना पड़ा फॉर ट्वेंटी फोर आवर्स। वो कुछ दिन हम सबके लिए काफ़ी मुश्किल गुजरा, स्पेशली दीदी के लिए, क्योंकि उसे भी उस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा without any phone, without any family member. मैंने कुछ शूट नहीं किया, मेरे पास बस ये दो फोटोज़ हैं और ये क्लिप है जब वो चार दिन का था और घर पे आए थे उसका ब्लड टेस्ट करने। खैर अभी सब बिल्कुल नॉर्मल है। Please pray for the good health of mother and child both. Thanks for watching. Bye.